कि हैए अधर अधर आज हम लोग करने वाले हैं जही एडवांस के एक्टिसिंटी के क्षचिन जो 2022 में आचुका है इसके मैंने को पहले ही आपके फोकस कर रहें में सम्पोकस कर देंक और परकूम करने वाले जो जो जई पूरा पूरा नहीं लेकि बहुत कुछ आप सब्सक्ते हो जो भी एवरेज बच्चे हैं वो भी बहुत कुछ सब्सक्ते हैं क्योंकि सब बेसिक्स की बाते हैं जैसा कि आपको question देख पा रहा है कि हमारे कास हमारे पास circuit having eight resistances total eight resistances आपको दिख रहा है है एक दो थे चार्माचे ऐसाथ आठी एंड तू आइडियल बैटरी इस बैटरी मतलब जिस बैटरी में इंटर्नल रेस्टेंट्स जीरो हो जाए उसको आइडिल बैटरी बोगते हैं इवन इटू दो बैटरी हैं इवन की वोल्टेज 12 वोल्ट है और इटू के पास है 6 वोल्ट विच आपको फॉल्व स्टेट्मेंट्मेंस इस आर करेक्ट मतलब एक याएक से जार्दा भी करेक्ट काना साथ आपको दिल सकते हैं मैंनिटू अब करेंट फ्लों थ्रू आर वन श्रू आपको चलो देखते हैं वन वाइंवन सॉल्ट करते हैं यह आप देख पारेगों सर्कुट में सारे रेस्टेंस की वैलू सेम है सब की वैलू सेम है इस लाइन की बात करें इस लाइन की अकरास में खड़े हो के देखाँ तो और मैं तीन और या थीन बिल्कुल अइडेंटीकल है इसका मतलब समझते हो मतलब इस सिरकुट इस सिर्क्प्रिक एमाइब आउट इस लाइन तो हमनों क्या कर सकते हैं इस वाले सर्किट को आप फोल्ड कर सकते हो तो आपको यह दोनों पैडल में मिलेंगे और यह दोनों भी पैडल में मिलेंगे जब यह दोनों पाडल होंगे तो आप क्या लिखोगे इन दोनों का यानि कि 11 ओम का पैडल वार रेस्स्टेंस वह आपको 1 बाई 2 मिलेगा तो अगर मैं आप्शन को हटा दूं तो मैं सौर कर सकता हूं तो इन दोनों को अगर आप करो तो आपको मिल जाएगा रेस्स्टेंस कितना वन बाई 2 ओं इन दोनों का इन दोनों का कॉंबेनेशन की आपको स्थ 1 बाई 2 फिर 1 bene का मनेशन निकाओ एंडिर सवाइत लोगा तो आप निकान पाओं गए गटला इन दोनां दोन्स Dale Ö держalो बैटली हमारे पास एक एधर है और एक इधर ऐसा कुछ है अब पस तो आप क्या करोगे यहां से करेंट को ऐसे निकलने दो करेंट को दिकलने देते हैं आई यह करेंट आई ऐसे जाएगा फिर यहां पर जाकर डिस्टिबूट हो जाएगा ठीक है इधर माल लो आईवन है इधर माल लो आई माइनस आई बान है ठीक है फिर वापी से आई इधर आजाएगा तो आपी छोटे सी लूप के लिए पिच्छवाब फूरू लगा सकते हो लगाकर देखें लगा लेते हैं तो माइनस आई माइनस आई इंटु वंगाई टू इस वन फिर और जाएगा है मा I 1 into 1 by 2, मिनस I into 1, या पर तो बनों ही यह था, मिनस I into 1 plus 6 is equal to 0, ठीक है यह रिख सकते हैं, आपर शो कुछी इस एकल तो I plus I 1 by 2 plus I by 2, ऐसे रिख सकते हैं, एकोछी पर से पर शोनी है, एकोछी है, जएकोछी है, दुस्टा लूक लिख सकते हैं, एकोछी है, जोगी है, एकोछ 12 यह 12 बोर्ट है तो आपको को 12 माइनस यह प्लस हो जाएगा अगेंस दी करेंट हमोने किछ आप सुरूल सीखा था तो यह प्लस आइवन बाइट यह हो गया आइवन बाइट फिर अलांग दिकरेंट ऐसे जा रहें तो माइनस माइनस आइवन बाइट फिर अलांग दिकरेंट इसके लिए भी सो माइनस आइवन इस इक्वल टू जिए अपको दिख रहा है में ज्यादा कोने में चला गया हां ठीक है यह एक्वेटिशन है अमारे पास अब इन दोई एक्वेटिशन को में व्यूंट साल्व करेंगे इसको साइब बना लेते हैं बड़ा सा लग रहा है तो कि अब कर दिकिता मैं किया कर रहाँ आप्षन को यहां से हठा देता है या फ्रर इस स्क्रेशन को बता है पर टो यह क्रेशन तो देखो आई यह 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 अपर आउह यह आप यह तो आओ 3i by 2 plus i1 by 2 plus i1 by 2 this is equation 1 और जब इसकी बात करेंगे तो फ्रसा simplify कर लेते हैं 12 plus i1 by 2 यह हो जाएगा minus of 3 i minus i1 by 2 that is equal to 0 तो यह हो जाएगा 24 plus i1 minus 3i plus 3i1 is equal to 0 24 is equal to 3i minus 4i1 ठीक है ना 24 is equal to 3i मैं अपसे वी question solving का आप कुछ नहीं है बच्चों इसमें कुछ भी नहीं है यह सी मेरे क्याल से आ सकता है तो आपको मिल गा 24 plus i1 minus 3i plus 3i1 तो आपको यह equation 1 मिला हुआ है यहाँ पर equation 2 मिलिया आपको इसको थोड़ा और simplify कर लो आप यह sector 12 is equal to 3i plus i1 अब इन दो equation को आप solve the sector minus कर दो equation a ले लो इस equation b आप लिख लो a minus b a minus b कर दो 12 minus तो 4 minus 12 12 हो गया यह दोनों कट गया यह हो जाएगा minus of 5 i1 ठीक है? यह हो गया minus of 5 i1 तो i1 तो negative वाले पर घब्राना नहीं है negative वाले पर घब्राना नहीं है minus 12 पर 5 हो गया यह i1 ठीक है? i1 आप देख पार है वो बीच वाले भी था i1 minus 12 by 5 तो यह जो 1 by 2 बनाए तो 2 resistance को मिलाने पर ऐसे flip करने पर बना था इसको half कर दोगे तो आपको मिल जाएगा उपर नीचे का current यह आपको मिल गया i1 minus इसलिए आजा है यह काउंटों को ने उल्टा लिया एक n को उपर जानी चाहिए थी और क्या? हमें आप निकाल लिए है i की value ठीक है? तो इसको 4 से मल्टिप्लाई कर दें यह i1 आगया मेरे पास i1 आज़को आज़को इसको यह छोड़ो अब आप क्या करोगे? इस equation को 4 से मल्टिप्लाई करोगे बी वाले को यह हो जाएगा 48 12 i plus 4 i1 this is equation C अब आप A और C को add कर दोगे यह add हो गया 72 हो गया और add करेंगे तो यह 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 कट जाएगा आपको मिल जाएगा 15 i तो i की value मिल गए आपको 72 by 15 72 by 15 यानि की 24 by 5 एंपियर ठीक है ना? हाँ 24 i और i1 दोनों मुझे value मिल चुका है मुझे तो अब i चो value है 24 by 5 है इसको आप half आप distribute कर तो होगे नीचे वाजे सर्कृट में था उसको मिल जायगा 12 by 5 ते यहां से छेक रह सकते है यहां से चेक रह सकते है थी है? यहां जाए चेक रह सकते है यह सारीムाइव क्या ए ओवर इसको आप मेरे आ पने यहां से हटा रहा है अब चुर्य था वह वापिस लिए आप के चेक कर लेटे हम लोग ने सही किया है तो यहां से मारूम पड़ने वाला है अब देखो आप लोग ने यहां पर लिया था आइवन तो आइवन की वेलब है तो इसको टू से डिवाइड करो उसको मिलेगा जो यहां मिलेगा यहां भी मिलेगा यहां तो प्रफिस्क भाइड तो इसमें आर्ट और दो आर्ट डिया और यहां पॉय्ट प्रीट धिए अरफ अब बाव तो आरवन रवन न कॉल्से करेंट है इंदा आई माइनस आइवन था और यहां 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 रूल को बोला गया है मार्थ इस जो हो जाएगा 36.5 यहानी कि 7.2 तो सेटाइब निम्गेद और यह सेटाइब एक यह लाई तो सब्सक्राइब रहा था आई कर लो 24 by 5 है यानि कि 4.8 है दो यह भी सही है magnitude of current flowing through R5 R5 हमारे पास यह है यानि कि इन दोने में current है पिल्कुल सेम है यानि कि आप पे जो आई था ना आई था उसको half कर दो half कर दो तो आई का half है 12 by 5 यानि कि 2.4 यानि कि यह भी सही है इस question में सारे आपको सही मिलें बच्चो तो अगर आगर आपके पास भी क्यों डाउट है जे इद्वान जे इमेंस तो आप मुझे वेश सकते हैं आपको विडियो सुल्चिन मिलेगा बच्चो टेक क्ये रिच्क केर